नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अखिल बारस्कर और आप देख रहे हैं Advantage and Technology channel. दोस्तों, मुझे एक आइडिया सोचा जब मैं मेरे पैनल बॉक्स के अंदर आ चुका था और जैसे मैं ये दरवाज़ा खोलता हूँ तो यहाँ से धुआँ निकल रहा था अंदर से, और मैं सोचा कि चलिए अभी हमारी जो फैमिली जो है इसको बता देंगे कि ये सारी चीज़ें होती क्या हैं, क्योंकि मुझे कमेंट आते हैं बहुत सारे कि सर जी हमारी जो मोटर के जो तार हैं वो जल रहे हैं, तो क्या कारण हो सकता है। तो आज स्पेशली उसी के बारे में बात करेंगे कि जो submersible मोटर के जो तार जलते हैं वो क्यों जलते हैं। ऐसा नहीं कि मोटर के प्रॉब्लम होने के बाद ही जलते हैं। सबसे जो बड़ी बात है वो मैं मेरा भी कारण बताऊंगा कि इसके अंदर के जो तार हैं वो क्यों जलते हैं और आपके जो submersible मोटर के जो तार हैं वो क्यों जलते हैं, वो भी सारी चीज़ें हम आज की इस video ke andar डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, जब मेरे पैनल बॉक्स के अंदर जब एंट्री करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है तार वो जल चुके हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो दो तार हैं वो जल चुके हैं और जो नीला तार है वो अच्छा है। ऐसा आपका जॉइंट जल रहा हो या फिर ऐसे कुछ जो तार हैं आपके स्टार्टर के अंदर जल रहे हो, इसका कारण मैं आपको बताता हूँ। फिलहाल जो है मेरे जो स्टार्टर के अंदर जो ये जो तार जलने का जो कारण है वो हम देख लेते हैं। वो कैसे देखेंगे, हमारे पास सबसे पहले अगर तार जल जाते हैं तो सबसे पहले हमारे पास होना चाहिए एक क्लैंप मीटर। इसके द्वारा हम ये पहचान सकते हैं कि हमारी जो मोटर है वो अच्छी है या फिर नहीं। सबसे पहले हमें मोटर के एम्पेयर चेक करने हैं और उसके बाद फिर हमें पता चल जाएगा कि तार क्यों जल रहे हैं। अभी जो मेरी जो मोटर है वो वहाँ पर है अंदर किले के अंदर। तो ये जो मोटर है मेरी submersible मोटर पाँच एच पी की है, ठीक है, पाँच आठ का पंप है। ये जो पाँच आठ का पंप होने के बाद ये कितना एम्पेयर लेगा, पाँच के दुगना लेगा, यानी कि ये दस एम्पेयर लेगा। तो चलिए अभी देखते हैं, दस ले सकता है, बारह ले सकता है या फिर चौदह भी ले सकता है। अपने अंदर जो वोल्टेज है उसके हिसाब से ये करंट कम ज़्यादा लेगा। जैसे कि करंट अगर ज़्यादा हो तो कम लेगा, अगर वोल्टेज कम आ जाएंगे तो यही मोटर का जो एम्पेयर है वो चौदह तक चले जाएगा। चलिए सबसे पहले हम मोटर का एम्पेयर चेक कर लेते हैं। मैं स्टार्टर को ऑन कर लेता हूँ। सबसे पहले जो क्लैंप मीटर का जो है इसको जो है दो सौ के ऊपर सेट कर देना है यहाँ पर, और इसको जो है मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ, ठीक है। और आप यहाँ पर नज़र रखिए कि यहाँ पर अगर कुछ हो जाता है तो आप देख लो, ठीक है। सबसे पहले मैं स्टार्टर ऑन कर देता हूँ। देखिए जैसे मैंने चालू किया तो यहाँ पर स्पार्किंग की आवाज़ आ रही है, ठीक है। और चलिए अभी हम एम्पेयर चेक कर लेते हैं। तो ये पता नहीं ऐसा क्यों दिखा रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर कितना अठारह एम्पेयर दिख रहा है। हम दूसरे अंदर देखेंगे, दूसरे तार के अंदर, तो यहाँ पर देखिए बारह तेरह एम्पेयर ले रहा है, ठीक है। शायद मीटर के अंदर कुछ तो फॉल्ट हो चुका है, क्योंकि स्टेबल रहना चाहिए एम्पेयर। अभी देखिए राइट, नौ एम्पेयर ले रहा है। इस तार के अंदर नौ एम्पेयर ले रहा है, बीच वाले फेज के अंदर, इस फेज के अंदर नौ एम्पेयर ले रहा है, यानी कि दो फेज चेक हो गए। तीसरा फेज, तीसरे फेज के अंदर आठ एम्पेयर ले रहा है। तो दोस्तों आठ एम्पेयर या फिर पंद्रह एम्पेयर के अंदर ये जो तार हैं वो जलने नहीं चाहिए। ये जो तार वो जलेंगे वो बीस एम्पेयर के अंदर जलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेरी submersible मोटर ने जितना करंट लेना था, पाँच पाँच एच पी है तो पाँच दूनी दहा, दस एम्पेयर लेना चाहिए था, कुछ इस तरह आप देख सकते हो यहाँ पर, तो वो ले रही है। तो इतने करंट में ये जो है तार नहीं जलने चाहिए, यानी कि हमारी जो मोटर है वो क्लियर है, मोटर के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले ये जो तार जलने का कारण होता है हमारा मोटर, जब हमारी मोटर की बेयरिंग और बुश खराब हो जाए तब जो है इसके तार जलने स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, बुश बेयरिंग अच्छा है क्योंकि यहाँ पर जो हमारी मोटर जितना करंट लेना था, जितना एम्पेयर लेना था उतना ले रही है, नौ एम्पेयर ले रही है, मोटर बिल्कुल सही है। यानी कि जो हमारा स्टार्टर का जो ये जो तार है यहाँ से जो पूरा इनपुट जो है आउटपुट पूरा चेकिंग है, ठीक है, यानी कि submersible मोटर अच्छी है। अभी आप दूसरा फॉल्ट ढूंढेंगे। अभी आपकी मोटर करंट बराबर ले रही है, एम्पेयर बराबर बराबर ले रही है। अभी दूसरा फॉल्ट जो है यहाँ पर लूज कॉन्टैक्ट का, ये लूज कॉन्टैक्ट के वजह से ये तार जल चुके हैं। अगर मोटर 20, 22 या फिर 25 एम्पेयर लेती है तो मैं समझ पाता कि हमारे submersible मोटर का बेरिंग या फिर बुश खराब है, इसकी वजह से वो तार जल रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि मोटर तो सही करंट ले रही है, जितना लेना था उतना ले रही है, तो इतने 10 एम्पेयर में ये जो तार हैं जलने नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर जल रहे हैं। तो इसका एक ही कारण है लूज कॉन्टैक्ट। ऐसे कंडीशन में हमें क्या करना है कि ये जो सारे जो तार हैं इसको निकालना है, फिर से इसके जो तार है नए कट लगा के इसके अंदर बिठा देना है, जिसका लूज कॉन्टैक्ट इसके अंदर नहीं रहेगा। शुरू शुरू में आपने देखा कि यहाँ पर स्पार्क हो रहा था, इसी की वजह से जल रहा था, ठीक है। देखिए यहाँ पर स्पार्क हो रहा है, ठीक है। तो चलिए मोटर को तुरंत ऑफ कर देता हूँ। तो ये कारण होता है submersible motor के तार जलने का। और एक सबसे बड़ा कारण रहता है कि आप अगर आपकी मोटर बड़ी है, यानी कि 500-600 फीट की गहराई तक मोटर है, अगर उसके जो तार हैं वो अगर जल रहे हैं तो होता क्या है कि 500-600 फुट जो चलने वाली मोटर है, कुछ मोटर जो होती हैं 20, 22, 25 भी करंट लेती हैं, तो उसके अंदर भी बार बार तार जलते रहेंगे। वहाँ पर आपको हेवी तार और हेवी कॉन्टैक्टर यानी कि हेवी स्टार्टर यूज़ करना पड़ेगा, तभी वो जलना बंद हो जाएगा। चलिए तो इस तार को हम फिर से साफ़ करके अच्छी तरह से बता देते हैं, यानी कि हमारे जो ये पूरे जो पैनल बॉक्स का जो फॉल्ट है वो आपको समझ में आ गया। ये लूज कॉन्टैक्ट की वजह से जला है, इसके अंदर और कोई प्रॉब्लम नहीं है, मोटर बिल्कुल सही से है। मैं जब आया था यहाँ पर तो इस पैनल बॉक्स के अंदर से धुआँ ही बाहर आया, इसीलिए मैंने सोचा कि चलिए हम तो काम कर रहे हैं तो आपको भी बता दें, साथ में आपकी भी हेल्प हो जाएगी। क्योंकि बहुत सारे लोगों के जो कमेंट आ रहे थे कि सर जी हमें ये बताओ कि हमारी जो submersible मोटर के जो तार हैं वो बार बार जल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आप छोटा वाला तार यूज़ कर रहे हैं और आपकी submersible मोटर का 20 के ऊपर अगर करंट जा रहा है, 20 एम्पेयर के ऊपर अगर आपकी मोटर करंट ले रही है तो वहाँ से आपकी जो केबल है वो गर्म होना स्टार्ट हो जाएगी और 25 लेगी तो ऐसे मोटर के तार जो हैं जल जल के वहाँ पर कट होने लगेंगे। अगर हमारे submersible मोटर का ज्वाइंट भी जल जाता है तो बस उसका वही कारण होता है कि हमारे ज्वाइंट के अंदर जो है लूज कॉन्टेक्ट है, ठीक है, तो इसकी वजह से वो जॉइंट भी जल जाता है। या फिर और जॉइंट जलने का और एक कारण होता है जहाँ पर एल्यूमिनियम और कॉपर का अगर हम जॉइंट लगा देते हैं तो दोनों का कॉन्वर्सेशन ठीक से होता नहीं है, इलेक्ट्रॉन ठीक से बहते नहीं है, तो वहाँ पर कुछ अड़थड़ा आ जाता है, वहाँ पर रुकावट हो जाती है, इसकी वजह से वहाँ पर जॉइंट जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगर आप कॉपर कॉपर का जॉइंट लगाएंगे कुछ नहीं होगा, एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम का जॉइंट लगाएंगे कुछ नहीं होगा, लेकिन एल्यूमिनियम और कॉपर अगर अगर जॉइंट करेंगे तो उसके अंदर जलने के चांसेस जो है वो ज़्यादा रहते हैं। तो चलिए इसको साफ़ कर देता हूँ, आपको समझ में आ गया कि मेरे पैनल बॉक्स के अंदर लूज कॉन्टैक्ट के अंदर से वजह से तार जो है हमारे जल रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब भी तार जलेंगे तो ये तार निकालने हैं और अच्छी तरह से इसको छिल के बाद में अच्छी तरह से फिक्स बिठाना है। और सबसे ज़रूरी होता है कि ये क्लैंप मीटर, ताकि हम सबसे पहले submersible मोटर को चेक करना होता है। अगर submersible मोटर ठीक है हमारी, वो जितना करंट लेनी उतना ले रही है, तो फिर बाकी प्रॉब्लम हमें ढूंढने हैं। और और एक दूसरी बात ये समझ लेना है कि अगर ये तार जल रहे हैं तो बीस बीस एम्पेयर के ऊपर ही जल, जब करंट जाएगा तभी जलनी चाहिए थे। लेकिन अगर हमारे पास क्लैंप मीटर नहीं है, ठीक है, नहीं है, लेकिन हमारा अगर फेस तार छोटा हो तो वो तो कट जाना चाहिए। देखिए मैं बहुत सारी एकदम छोटे तार यूज़ कर रहा हूँ फेस के अंदर, ये नहीं कट रहे हैं लेकिन तार जल रहा है, यानी कि अगर बीस के ऊपर करंट चल जाता तो ये तार तो कट जाता, ठीक है। यानी कि बीस, अगर आपके पास ये मीटर नहीं तो हम कैसे पहचानेंगे कि ये तार क्यों जल रहे हैं। हमें सबसे छोटा तार यूज़ करना है, ये फेज़ नहीं कटेंगे तो समझ लेना हमारी मोटर अच्छा है। और एक चीज़ है हमें पहचान सकते हैं, ये जो एम्पेयर सेटिंग है इसका हमारा submersible मोटर जितना करंट ले रही है उससे थोड़ा सा ज़्यादा रख देना है। <clears throat> जैसे कि मेरी मोटर अभी पाँच एच पी है तो दस एम्पेयर लेना चाहिए, तो मैं इसको पंद्रह पे या फिर चौदह पे सेट कर दूंगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे कितना चौदह एम्पेयर ले रहा है, जब चौदह के ऊपर एम्पेयर चला जाएगा तो हमारा स्टार्ट ट्रिप होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर हुआ नहीं है, यानी कि मोटर सही से करंट ले रही है लेकिन ये जो तार हैं जल रहे हैं, तो वो उसका कारण होता है लूज कॉन्टैक्ट। तो तो चलिए अभी इसको साफ़ करके अच्छी तरह से बिटा देता हूँ। अदरवाइज़ आपको अगर video देखना है, ये सारे पैनल बॉक्स का, ये स्मार्ट पैनल बॉक्स है, इसके अंदर आप दवाएं भी छोड़ सकते हो इस केली को। यहाँ से देखिए दवाई जो है <clears throat> इसी पैनल बॉक्स के अंदर मोटर फिट है, यहाँ पर डीसी बारह वोल्ट है, यहाँ पर ऑटो स्विच है, ये टाइमर है, अपने जब चाहे हम मोटर को ऑन ऑफ कर सकते हैं, यहाँ पर कोई आने की ज़रूरत नहीं, बस पूरी सेटिंग करके चले जाओ महीने भर के लिए, तो आपकी जो मोटर है ऑटोमेटिकली चार घंटे या फिर दो घंटे जैसा टाइम सेट किया वैसे आपकी मोटर चलती रहेगी। इसका video जो है पार्ट वन आपको इस video के एंड में मिल जाएगा।
अगर दोस्तों हम इस स्टार्टर खोल के देखेंगे तो ये इस और इस पट्टी के अंदर क्या हो चुका है, थोड़ा सा जंक लग चुका है, इसको भी साफ़ कर देना है ताकि ये दोबारा ना जले। यानी कि आप अगर बिठाएंगे तो फिर से ही गर्म होगा। ये गर्म होने का कारण ये है कि ये ठीक से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है और ये इसकी वजह से हो रहा है क्योंकि यहाँ पर लूज कांटेक्ट होने की वजह से ऊपर जो तार हैं वो गर्म हो चुकी है ये पट्टी, और पट्टी होने की वजह से ये भी पट्टी जो है वो गर्म होने की वजह से ख़राब हो रही है। तो इसकी वजह से क्या करना है, इसको साफ़ करके अच्छी तरह से बिठा देना है वापस से।
एक्चुअली दोस्तों हमारी जो स्टार्टर के जो पट्टियाँ जली हैं या फिर जो तार जले हैं उसका एक कारण हो सकता है कि हमारी जो पट्टियाँ हैं वो गर्म होने की वजह से जो कॉन्टैक्टर है, कॉन्टैक्टर के जो होल हैं वो थोड़े से ढीले पड़ गए, जो स्क्रू है वो ढीले से ढीले पड़ गए और फिर जो पट्टियाँ जो हैं वो भी ढीले पड़ने की वजह से वो गर्म होने लगी क्योंकि वो ठीक से कांटेक्ट नहीं हो पाई और पट्टियाँ गर्म होने की वजह से तार जो है वो गर्म होने लगे। इस तरह जो है हमारे तार जलने लगे। ये हमारा जो कारण है सबसे बड़ा हो सकता है।
आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर की जो है पट्टियाँ निकाल दी है, कुछ इस तरह ये पट्टियाँ हैं। अगर आप इसको इनको साफ़ नहीं करेंगे फिर से बिठाएंगे तो स्टार्टर फिर से गर्म होगा। तो आप जब आप इसको फिर से बिठाएंगे, मतलब इसको अगर साफ़ नहीं करेंगे, अगर आप इसको यहाँ पर नट बोल्ट टाइट भी करेंगे यहाँ पर, तब भी ये गर्म होके जल ही जाएगा क्योंकि वहाँ पर पट्टियाँ बची हैं ना इसके अंदर। ये जो पट्टियाँ हैं ये कॉन्टैक्ट ठीक से नहीं करने की वजह से फिर से गर्म हो जाएगी और फिर से आपके तार को गर्म करेगा और फिर से यहाँ से ढीला कर देगा। इसलिए आप जब साफ़ करें तो इसको पूरा साफ़ करें, इसको पॉलिश पेपर से पूरा अच्छी तरह से साफ़ करें। पट्टियाँ भी जो है हो सके तो नहीं डालें या फिर पुरानी हो तो उसको घिस के बिठाएँ अच्छी तरह से। अगर आपका कुछ इस तरह हो जाता है तो मोटर जलने के चांसेस हैं। अगर आपको मोटर को बचाना है तो अच्छी तरह से फेज़ यूज़ करना है, इसके अंदर छोटे वाले फेज़ यूज़ करना है और एम्पेयर की सेटिंग करना ज़रूरी है। एम्पेयर की सेटिंग कैसे करते हैं वो मैं किसी और video ke andar आपको सिखाऊंगा।
और दोस्तों इस स्टार्टर के जो पट्टियां हैं हम साफ नहीं करेंगे, इसको जो है पूरा बनाएंगे। इसके अंदर जो पट्टी किट है वो पूरा नया लगाएंगे। उसका जो video है अगर आपको यहाँ पर कहीं पर दिख रहा हो तो क्लिक कीजिए, नहीं तो फिर इस video के एंड में आपको मिल ही जाएगा। तो चलिए दोस्तों ये video कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। दोस्तों यहाँ पर आपको पार्ट वन दिख रहा है जिसके अंदर पार, पार्ट वन के अंदर हमने स्मार्ट पैनल बॉक्स बनाया है और जो दूसरा जो पार्ट है वो kit hitech जो कॉन्टैक्टर है उसके अंदर पट्टियाँ जो है वो कैसे इंस्टॉल करते हैं उसका video है। तो आप जो देखना चाहे उसके ऊपर क्लिक कीजिए और कंटिन्यू हो जाइए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए take care and good bye.